A very warm welcome to all of you to Self Selection Board, a one step towards your uniform. मेरा नाम है Shubham Varshney और मैं आज आपके सामने NDA के वो topics लेने वाला हूं जो आपके एग्जाम में आएंगे, हर हंड्रेड परसेंट आएंगे। मैं जानता हूं अभी आप बोर्ड एग्जाम से जस्ट फ्री हुए हैं और आपके लिए ये डिसाइड करना बहुत मुश्किल हो रहा होगा कि यार कहां से शुरू करें। तो यार उस प्रॉब्लम का ही सोल्यूशन मैं लेकर आ रहा हूँ। इन topics को करना जरूर, पर पहले यार कॉम्पिटिशन समझ लो। छह लाख बच्चे दे रहे हैं, छह लाख में से मात्र सिर्फ तीन लाख लोग ये दम रखते हैं कि चलो एग्जाम देकर आते हैं, ठीक है, इतने ही देने आते हैं, ठीक है। और उसमें से करीबन छह हजार लोग यहां पर सीट लेते हैं, छह हजार से लेकर दस हजार, ठीक है। Now last academy जो ज्वाइन करने की संख्या है वो है मात्र चार सौ बच्चे। नाउ अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई तो आप एग्जाम का पैटर्न भी एक बार देख लो, जिससे आपको ये बात क्लियरिटी हो जाए। उसके बाद मैं टॉपिक बताऊंगा, एकदम ध्यान सुनो मेरी बात। मैथ्स तीन सौ नंबर का है, ये वो पेपर है जो मैक्सिमम बच्चों का क्लियर ही नहीं होता है। सौ नंबर लाना बच्चों के लिए इंपॉसिबल होता है। GAT लोग बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, पर जबकि देखा गया है कि बिना पढ़े भी बच्चे दो सौ पचास से लेके साढ़े तीन सौ तक नंबर ले आते हैं, ठीक है। तो भैया इस बात को ध्यान रखो कि ये दोनों पेपर हैं तो इक्वली इंपॉर्टेंट, बट मैक्सिमम बच्चे फेल यहां पर होते हैं, ठीक है। दूसरी बात, GAT में जो एक क्वेश्चन है वो चार नंबर का, मैथ्स में टू पॉइंट फाइव का है, ठीक है। तो अब हमें ना थोड़ी प्लानिंग ऐसे करनी होगी कि इन दोनों का स्कोर ऐसा बन जाए कि हमारा एग्जाम क्वालिफाई हो जाए, ठीक है। सो बॉयज के लिए जो आइडल स्कोर होता है वो होता है फोर हंड्रेड, और जो गर्ल्स के लिए जो आइडल स्कोर होता है वो होता है फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब हमें ये स्कोर बनाना है, इसकी हम बातें करते हैं। पहले हम जरा समझ लें कट ऑफ कितने पे होती है। देखो एग्जाम की जो कट ऑफ आती है वो आती है तीन सौ पचास पे, कि अगर आपको SSB जाना है ना तो आपके पास मिनिमम तीन सौ पचास होने चाहिए, चाहे आप गर्ल हो चाहे आप बॉय हो। क्लियर है? चलो ठीक है, इतनी बात तुम्हें समझ में आ रही होगी। दूसरी बात जो आपको समझनी है कि मेरिट में आने के लिए जो मैंने अभी आपको नंबर बताए थे वो थे फोर हंड्रेड एंड फाइव हंड्रेड। Clear है? तो भैया बॉयज को लेकर आने चार सौ नंबर और गर्ल्स को लेकर आने पांच सौ नंबर, क्योंकि सीटें इतनी होती हैं कि भैया अगर तुम्हें बॉय हो तो तुम्हें अगर फाइनली तुम्हें मेरिट लिस्ट में नाम देखना है तो इतना नंबर चाहिए चाहिए होंगे। नाउ मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, इस मेरिट लिस्ट के नंबर को आप भूल जाओ, ठीक है, वरना ये पहाड़ दिखेगा तुमको लगेगा इंपॉसिबल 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 है, एक महीने में नहीं हो सकता। तुम बस अभी इतना याद रखो कि तीन सौ पचास की कट ऑफ आती है, मुझे इसको फाड़ना है, ठीक है। अब कई सालों से ये जो कट ऑफ आ रही है ये आ रही है टू नाइनटी फाइव, कई सालों से, मतलब तीन चार साल हो गए होंगे, ठीक है। ये बहुत मतलब दो हज़ार बीस में कोविड के टाइम में कट ऑफ बहुत हाई गई थी, उसके बाद कट ऑफ बहुत नीचे चली गई है, ठीक है। तो फिर भी तुम मान के चलो कि वर्स्ट से वर्स्ट अगर कट ऑफ जाएगी तो तीन सौ पचास जाएगी, उससे ऊपर नहीं जाएगी, ठीक है। अब यहां से जरा हम आगे चलते हैं। NDA की देखो स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, समझो मेरी बात, क्योंकि तुम्हारे पास सिर्फ एक महीना बचा, तुम सब कुछ नहीं कर सकते।
मैथ्स करना है तुम्हें, ठीक है, इंग्लिश तुम्हें करना है क्योंकि इंग्लिश का जो वेटेज है वो 200 मार्क्स है, ठीक है। फिर साइंस तुम्हें करना है क्योंकि उसकी वेटेज 220 मार्क्स है। ज्योग्राफी तुम्हें करना है क्योंकि इसकी वेटेज अराउंड 120 मार्क्स है। और करंट अफेयर इसलिए करना है क्योंकि ये सबसे ज्यादा श्योर श्योर 110% श्योर श्योर क्वेश्चन आप बता सकते हो कि यही आएंगे, और इसकी वेटेज करीबन 40 मार्क्स है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, इकोनॉमिक्स तो आपको टच ही नहीं करनी क्योंकि इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन 1 या 4 आएगा और भगवान जाने कौन सा आएगा, ठीक है। अगर तुम्हें इसका मन है इसे करने का मैं बता दूंगा, बट मैं अभी आपको सिंपल इतना ही बोलूंगा कि अभी अगर आप एक चीज ऑप्शन में रखना चाह रहे हो कि यार मैं हिस्ट्री पॉलिटी करूं या नहीं करूं, तो मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि आप हिस्ट्री करो, पॉलिटी मत करो। रीजन क्या है, क्योंकि पॉलिटी का वेटेज ना टाइम के साथ कम होता जा रहा है, ठीक है। अगर आपकी पॉलिटी मजबूत है तो ही आप उठाना, अदरवाइज हिस्ट्री या पॉलिटी में से कोई एक ही उठाओ। अब बात समझो, यहां पर आपको ना ये वाला जो सब्जेक्ट है, जब मैं हिस्ट्री पॉलिटी की बात कर रहा हूं, हिस्ट्री पॉलिटी आपको अगर एग्जाम पैटर्न चेंज हो रहा है तो उसमें करीबन 50 से लेकर 60 नंबर तक का स्कोर उठाने में मदद करेंगे। अदरवाइज जो हमारा मेन फोकस है, मेन फोकस वो ये वाला है, ये, ठीक है ना। अगर मेन फोकस इस पे रखोगे तभी तुम 350 तक पहुंच पाओगे। अदरवाइज तुमने सोचा मैं हिस्ट्री भी कर लूं, मैं पॉलिटी भी कर लूं, मैं इकोनॉमिक्स भी कर लूं, मैं ये भी कर लूं, मैं वो भी कर लूं, फंस के रह जाओगे। ऐसा मत करना, जो बता रहा हूं उतना ही करना। मैथ्स, इंग्लिश, जीएटी के अंदर साइंस और ज्योग्राफी और करंट अफेयर, ठीक है, ये मेन टारगेट होना चाहिए तुम्हारा। और ऐसा बिल्कुल मत समझो कि कई लोगों ने ऐसा बनाया सेक्शन कट ऑफ होती है, नहीं भाई, सेक्शन कट ऑफ ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री भी करना पड़ेगा, ज्योग्राफी भी करना पड़ेगा, पॉलिटी भी करना पड़ेगा, नहीं। सिर्फ भैया तुम्हें टोटल नंबर लेकर आने, इतना ही रूल है, ठीक है। इतना ये जरूर होता है कि फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो पेपर है, ठीक है, अगर आपको पेपर नंबर 1 आपने कर लिया है तो पेपर नंबर 1 में मिनिमम आपको 33% मार्क्स लेकर ही आने होते हैं, जिससे आपका पेपर नंबर 2 चेक हो सके। अभी 33% मार्क्स कितने होते हैं, अप्रोक्सीमेटली 75, पर मैथ्स में अच्छे नंबर माने जाते हैं 100, तो मतलब मिनिमम 75 तो लाने ही लाने हैं, पर तुम 100 ले आओगे तो बहुत बढ़िया स्कोर है ये, ठीक है ना, ये माना जाता है। ऐसे ही जीएटी में भी 33% तो लाने ही लाने, ऐसा नहीं है तुम मैथ्स में ले आए 300 नंबर और यहां पर तुम 20 नंबर ला रहे हो, ये नहीं चलेगा। तो 33% तो क्वालिफाइंग होते ही होते हैं कि यार इतने तो लाने ही लाने हैं मिनिमम, ठीक है, इसके ऊपर ला दो तो मजेदार है, मतलब मजे ही मजे है, ठीक है। तो भैया हम अब I think बात क्लियर हो गई होगी आपको, ठीक है। तो आपको भैया मैथ्स, इंग्लिश, जीएटी में साइंस एंड ज्योग्राफी और बैकअप में करंट अफेयर को रखना है, जो आपके 110% आपको श्योर श्योर आपको पता लग जाएंगे ये आने ही आने, ठीक है। इसके बाद हिस्ट्री, पॉलिटी, इनमें से कोई एक, दोनों में से कोई एक, और इकोनॉमिक्स को हाथ नहीं लगाना क्योंकि एक में से 4 क्वेश्चन आते हैं, एक या वन, वन अप टू फोर, ठीक है, एक क्वेश्चन आएगा या 4 क्वेश्चन आएंगे, इतना ही होता है, अदरवाइज इसका वेटेज नहीं होता। कई बार तो इसका वेटेज सिर्फ एक ही क्वेश्चन था, कई सालों से एक ही क्वेश्चन रह रहा है। सो I will not से कि आप करो। जैसे लास्ट टाइम का मैं आपको बताऊं, NDA में इससे लास्ट एक क्वेश्चन आया था, वो था प्लानिंग कमीशन का, बस एक ही क्वेश्चन आया था, ठीक है, मैंने प्रिडिक्ट कर दिया था कि यही आएगा यही आएगा, बट फिर भी यार एक क्वेश्चन के लिए इतनी मेहनत क्या ही करना। ठीक है, चलो आगे चलते जरा। अब देखो यार, जो मैंने तुम्हें स्ट्रेटजी बताई है ये मैं अपनी ऑफलाइन क्लास में ही बताता हूँ, तो तुम इस बात को ध्यान में रखो कि तुम जो ले रहे हो ना वो सही ले रहे हो। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पे कुछ बता रहा हूँ और जो पेड क्लासेस होती है उनमें कुछ और बता रहा हूँ, नहीं, आपको ध्यान रखना है कि जो बता रहा हूँ चाहे तुम खुद से पढ़ो, करना जरूर है, यही करना है। नाउ अगर आपको इसकी पीडीएफ लेनी हो तो यहाँ पर आप व्हाट्सएप पे जाना, व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप का नंबर क्या है ये रहे, इन दोनों नंबर से किसी एक नंबर पे जाना और NDA लिखना। ठीक है, NDA जैसे ही लिखोगे आपके सामने एक मैसेज आएगा, उसमें Telegram ज्वाइन करने का ऑप्शन आएगा। वहाँ Telegram पे आपको जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ इस सबका पीडीएफ में डिटेल मिलेगा, ठीक है ना, तो उसको ले लेना। ठीक है, after the upload of 24 hours ये आपको पीडीएफ मिलेगी वहाँ पर। ठीक है, चलो यहाँ तक की बात हो गई। अब जरा हम खेल पे समझते हैं। सबसे पहले हमें ध्यान देना मैथ्स। मैथ्स 300 मार्क्स ढाई घंटे। देखो यार, अगर मैथ्स को हम डिवाइड करें तो स्टैटिस्टिक्स, ट्रिग्नोमेट्री, ज्योमेट्री, कैलकुलस, इन चार यूनिट में हम डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, इसमें एक यूनिट और है जो मेरी फेवरेट है, वो है अलजेब्रा। क्लियर है? अब अगर मेरा कोई छोटा भाई होता तो मैं उसे क्या एडवाइस करता कि भाई अलजेब्रा तो करना ही करना है 200%, ये तो करना ही करना है, नहीं करोगे तो मैं बता रहा हूं तुमने अपनी लंका डुबा ली। उसके बाद मैं उसे कहता बेटा ट्रिग्नोमेट्री में ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी जरूर कर ले, ये एग्जाम में फुद्दू क्वेश्चन है। ठीक है, इसके बाद मैं उसे स्टैटिस्टिक्स जरूर कराता। अब ज्योमेट्री में और कैलकुलस में बड़ा सिलेक्टेड कराता। अब मैं क्या कराता जरा समझो मेरी बात। मैं उसे कहता कि बेटा अलजेब्रा तो ये पूरा कर कर, ठीक है, ज्योमेट्री में स्ट्रेट लाइन और सर्कल कर ले, ये वाला हिस्सा छोड़ दे। क्लियर है? इसके बाद मैं उससे कहता कि जब तू इंटीग्रेशन कर रहा है ना, मतलब सॉरी कैलकुलस कर रहा है, कैलकुलस, तो कैलकुलस में इंटीग्रेशन वाला पार्ट छोड़ दे क्योंकि उसमें ना टाइम ज्यादा लगता है। अगर तेरा बोर्ड एग्जाम में इंटीग्रेशन बहुत अच्छा था तभी करियो, अदरवाइज मत छेड़, क्योंकि मैथ्स एग्जाम का पैटर्न है, क्या पैटर्न है, वो क्वेश्चन किस टाइप के देता है, एक डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड, क्या कह रहा हूं, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड। दूसरा देता है वो कंसेप्चुअलाइज, कि कंसेप्ट लगे डायरेक्ट और वो हो जाए। तीसरा जो पैटर्न होता है वो ये होता है कि वो थोड़ा सा ना ऐसा देता है कि जो प्रॉब्लम दिमाग लगाना पड़े, थोड़ा थोड़ा सा ट्रिकी होगा, हल्का सा ट्रिकी, बहुत ही लिटिल ट्रिकी, ठीक है ना, थोड़ा सा प्रॉब्लम, मतलब थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होगा, हल्का सा ट्रिकी, बहुत जरा सा सा। लास्ट जो होता है फोर्थ, फोर्थ जो होता है कि आईटी लेवल, ठीक है। अब आईटी लेवल के 4 से 5 क्वेश्चन आते हैं, तो ये तो हमारी काम का ही नहीं है, हमारे तीन चीजें हैं, ठीक है। तो अगर आपने डायरेक्ट फॉर्मूला कंसेप्चुअल बेस भी कर दिया ना, तो आपने अराउंड 75 तक का तो स्कोर उठा लिया। 100 के ऊपर जाने के लिए ये प्रॉब्लम जो ट्रिकी क्वेश्चन है वो करना जरूरी है, ठीक है। नाउ अगेन इसमें आप ये चीजें जब छोड़ रहे हो जो मैंने आपके सामने मार्क करके दी हैं, आपने पेपर फाड़ दिया। बट मैं एक चीज और बोलता हूँ, काफी लोगों को कुछ चैप्टर्स में दिक्कत आएगी, जैसे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, इसमें आपको दिक्कत आएगी, क्लियर है। एक और है शायद इसमें लिखा नहीं है, लिखा होना चाहिए, प्रोबेबिलिटी, ये अगर बहुत दिक्कत आ रही है ना, छोड़ देना, टाइम वेस्ट मत करना, जो मैंने आपको बताया है आप उसी पे फोकस करना, अदरवाइज आप बहुत रोगे। क्लियर है? सिंपल बात, ठीक है। अब यही बात मैं यहीं पर बोलना चाहूंगा, अब, अब स्क्रीन बड़ी हो गई है कि भैया ये वाले टॉपिक छोड़ देना, इंटीग्रेशन को लात मार देना, ठीक है, इनको इसको लात मार देना। इसके बाद आपका जो क्या नाम है, परमुटेशन कॉम्बिनेशन जितना हो कर लेना, ठीक है, प्रोबेबिलिटी जितना हो कर लेना, दिमाग खर्च मत करना, बाकी सारे टॉपिक करना है, बाकी सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें ये वाला जो टॉपिक है इसकी वेटेज बहुत ज्यादा हाई है, तो इसको छोड़ना मत किसी भी तरह से, ठीक है। अगर तुमने छोड़ा तो सुन लो पाप लग गया तुम्हें, तुमने लंका लगा ली, ठीक है। उसके बाद statistics, one of the most easiest, oh my god, one of the most easiest, सबसे ज्यादा दिमाग इसमें खर्च करना कि हो रहा है। और उसके बाद लास्ट जो खर्च करना है, जो किसी भी हाल में कम नहीं रहना चाहिए, वो है अलजेब्रा। भाई अलजेब्रा सबसे आसान है, सबसे आसान। अगर तुम्हारे पास मैथ्स बैकग्राउंड नहीं भी है ना, तो भी वो बंदा ये वाले टॉपिक्स कर देगा, तो प्लीज जान फूक देना अपनी। क्लियर है? एक बार जरा रिकैप कराता हूं मैंने क्या कहा, ध्यान सुनो मेरी बात। मैंने सिंपल कहा स्टैटिस्टिक्स पे फोकस रखना, ट्रिग्नोमेट्री में आइडेंटिटी जरूर करना, ज्योमेट्री में स्ट्रेट लाइन और सर्कल जरूर करना, कैलकुलस में इंटीग्रेशन को लात मार देना, ये वाला जो इंटीग्रेशन पार्ट है इसको छोड़ देना, ठीक है। और अलजेब्रा पूरी करनी है, ठीक है। एक फुद्दू सा क्वेश्चन इनवर्स ट्रिगो आता है, वन क्वेश्चन आता है, वन, ठीक है, ये कर लेना, बस खत्म, दी एंड, मैथ्स हो गया, ठीक है। बट मैं एक सलाह जरूर देना चाहूंगा, देखो आप Self Selection Board की ऐप पे जाना, वहां पर ना 20 साल के, 20 इयर्स के NDA के क्वेश्चन कराए मैंने, प्लीज उसे कम से कम 2 बार कर लेना। एक बार देखकर कि भैया समझ नहीं आ रहा था तो मैंने समझा पहले फिर करा, दूसरी बार सिर्फ क्वेश्चन देखो और आंसर निकालो। क्लियर है? ये ऐप में दिया हुआ है, तो आप Self Selection Board की ऐप इंस्टॉल करना, ठीक है। अब ये वाली जो ऐप है इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, मास्टर कोर्स में जाना पड़ेगा। अगर आपको ये ढूंढना है, ये मास्टर कोर्स में जाना पड़ेगा और वहां जाके मात्र तीन सौ रुपए में आपको मिल जाएगा, मात्र तीन सौ रुपए में। तो भाई कर लेना, मैं आपको वादा कर रहा हूं, आप खुद ही कहोगे सर कॉपी पेस्ट आया सर, कॉपी पेस्ट, जो आपने कंसेप्ट बताया, जो चीजें आपने बताई, क्या क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन थे, कहां से ढूंढ के लाए हो आप, ये कहोगे। तो ये कर लेना, ठीक है ना। बाकी जहां से आप जो बुक्स पढ़ रहे हो, चाहे आप आर एस अग्रवाल पढ़ रहे हो, चाहे आप कोई और किताब पढ़ रहे हो, आर डी शर्मा पढ़ रहे हो, कहीं से भी करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट लास्ट में मैं ये कहना चाहूंगा कि लास्ट में क्या, अब तो साथ साथ, अब लास्ट का टाइम तो खत्म ही हो गया ना, अब साथ साथ पीवाईक्यू जरूर कर लेना, टॉपिक वाइज कराया मैंने, प्लीज खत्म कर लेना, ठीक है ना। कोई भी किताब 20 साल के नहीं कराती है, कोई भी किताब दुनिया की, चाहे तुम दिशा ले लो चाहे तुम कोई और किताब ले लो, 20 साल के नहीं कराती है, वो सिर्फ 5 साल के कराती है। मैक्स टू मैक्स 10 पेपर बोल देती है कि 10 पेपर कराऊंगा मैं, बस। 20 साल बहुत होता है, 20 साल मतलब जितने भी आज तक पैटर्न के क्वेश्चन आए सारे खत्म। और 300 रुपए कोई ज्यादा नहीं होता, गरीब से गरीब अमीर से अमीर ले सकता है उसे, ठीक है। नाउ एक बात और बोलता हूं मैं, अगर ये मेरी बात सच निकली यार तुम मिठाई खिलाने जरूर आना। मेरा ऑफिस है मेरठ में, चौधरी चरण सिंह के सामने, ठीक है, वहां आना है और तुम्हारी मिठाई का इंतजार रहेगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं जरा। अब भाई हमने मैथ्स की बात तो कर ली, मैथ्स का वेटेज है 300 और हमें उखाड़ने हैं 100 नंबर, ठीक है। चलो ये तो हो गया। अब आता है साइंस की बात। साइंस का सीन क्या है? साइंस का जो वेटेज है वो है 220 मार्क्स। क्या कह रहा हूं? 220 मार्क्स, 220, क्लियर है। नाउ अब इसमें से एक साइंस वाला बच्चा आराम से 180 नंबर ला सकता है और जो नॉन साइंस है वो मिनिमम 100 ला सकता है, ठीक है। अब हमें ये उखाड़ना है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले हम जरा टॉपिक समझ लेते हैं कौन से। साइंस के जो टॉपिक है ना वो कुछ इस तरह से है, देखो जरा। फिजिक्स में ये वाले टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट है जो कि क्लास नाइन्थ और टेंथ के हैं। आप में से शायद कुछ लोग कहेंगे सर थर्मोडायनेमिक्स आता है, वेक्टर आता है, ठीक है, आ, और भी कुछ कह लोगे, ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन चलो मैंने यहाँ लिख ही रखा है, मतलब एक दो टॉपिक, हाँ मैग्नेटिज्म, मैग्नेटिज्म कहोगे, मैग्नेटिज्म आता है। देखो बेटा मैं ये डिनाई नहीं कर रहा ये क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है, पर ये हर बार नहीं आते, एवरी ईयर नहीं आते, ठीक है ना, एवरी ईयर नहीं आते। जो मैं आपको बता रहा हूँ ये हर साल वाले बता रहा हूँ, टाइम कम है, आपको साइंस की बेहतर अच्छी नॉलेज है, बहुत अच्छी बात है, पर आपको रिवीजन में पहले ये वाले टॉपिक करने हैं एनसीईआरटी से, ये करने ही करने हैं, हॉट टॉपिक्स हैं, लिखा है ना हॉट टॉपिक्स, ये करने करने हैं, ठीक है। इसके बाद आता है केमिस्ट्री में। केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को हाथ मत लगाओ, मतलब मैं कार्बन वाले चैप्टर को कह रहा हूँ हाथ मत लगाना, और इनऑर्गेनिक का जो एस ब्लॉक पी ब्लॉक होता है उसको हाथ मत लगाना। अगर इससे आएगा भी तो एक क्वेश्चन आएगा दोनों से, so do not waste your time, और ये है बहुत लंबा। फिजिकल केमिस्ट्री करो class ninth and class tenth, are you getting my point? अगर तुमने ये कर लिया, तुमने केमिस्ट्री फाड़ दी, तुमने तुमने चौके छक्के मार दिए। अगला देखो बायोलॉजी, बायोलॉजी में ये चैप्टर आने ही आने, सेल आएगा ही आएगा, टिश्यू आएगा ही आएगा, हेरिडिटी इवोल्यूशन आएगा ही आएगा, डिजीज विटामिन आएगा ही आएगा, सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, दिल का धड़कना, दिमाग का काम करना, एक्सक्रीटरी सिस्टम, डाइजेशन, ये आएंगे टॉपिक, ये फिक्स टॉपिक है, इन टॉपिक का आना तय है, कोई रोक नहीं सकता इन टॉपिक को आने से। तो भैया बायो से भागना मत, ये कर लेना। हो सकता है तुम्हें बायोलॉजी की दिक्कत आ रही होगी, सो don't worry, मैंने ना एक वीडियो लेकर आना है यूट्यूब पे, ठीक है, यूट्यूब पे आएगी, यूट्यूब पे 10 साल के पास से पेपर, उसमें मैं ये टॉपिक्स कराऊंगा, ठीक है। पर भाई जब मैं 10 साल के पास से पेपर कराऊंगा ना, तो इसकी जो लेंथ होगी अराउंड 10 आवर्स की होगी, 10 घंटे। और 10 घंटे का मतलब है कि तुम्हें अपना टाइम देना पड़ेगा। कई लोग पता है क्या करते हैं, जो लंबी वीडियो होती है 10 घंटे की रिवीजन वाली वीडियो, उनको क्या करते हैं, दिनों में देखते हैं, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन। नहीं भाई ऐसा मत करो, अगर तुम ऐसा इतना लंबा रिवीजन कर रहे हो ना तो तुम्हें खुद नहीं पता लगेगा मैंने कितना करा है कितना नहीं करा है। अगर आप ये वीडियो लेके देख रहे हो, दो दिन में, टू डेज के अंदर खत्म कर देना। क्लियर है? मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, ठीक है, एक आध दिन में आ जाएगी, प्लेलिस्ट है पूरी। अभी जैसे साइंस बता रहा हूँ वैसे तुम्हें ज्योग्राफी हिस्ट्री पॉलिटी बताऊंगा, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब का या कमेंट सेक्शन में देख लेना, वहां मिल जाएगा। अब देखो ज्योग्राफी की बात समझ लो। ज्योग्राफी, ज्योग्राफी का सीन क्या है कि clouds, Capricorn, soil climate, railway zone, national highway, ocean current, ये बाकी जितने भी तेरह टॉपिक है, thirteen topic, bloody thirteen topics, ये एग्जाम में रिपीट होते हैं। सो, पूरी ज्योग्राफी पढ़ने पे कंसंट्रेशन मत करना, पूरी ज्योग्राफी पढ़ने पे कंसंट्रेशन मत करना, जो कराया जा रहा है सिर्फ उसी पे ध्यान देना। और अगेन मैं बता रहा हूँ, ये ज्योग्राफी मैं कराऊंगा और ये सेवन आवर्स की वीडियो होगी, करीबन सात घंटे की। अभी रिकॉर्डिंग चल रही है इनकी, क्लियर है? तो मैं आपसे यही चाहूंगा कि हर हाल में इसे देख लेना। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट सेक्शन में डाल दिया है, कर लेना, फ्री का है। देखो बेटा, तुम्हें टाइम देना पड़ेगा। अब तुम ये कह रहे हो कि मैं पांच से छह घंटे भी ढंग से नहीं पढ़ सकता, तो तुम, तुम तो निहायत ही आलसी आदमी हो भाई, ठीक है। ऐसा बंदा चाहिए कि भाई अब तो नी-, रातों की नींद उड़ जाए उसकी कि भाई एक महीना बचा है, मुझे सब मुझे क्लियरिटी मिल चुकी है कि यार कौन से टॉपिक्स करने हैं, और वो भी टॉपिक्स अगर मैं करने को तैयार नहीं हो रहा तो, तो भाई मैं हूं कामचोर, फिर मैं अपनी पूरी जान फूकने को तैयार हूं तो हूं कामचोर, फिर सपना देख क्यों रहा हूं मैं NDA का, क्लियर है? तो जो मैं आपको बता रहा हूं, चाहे ये खुद कर लो या जो मैं करा रहा हूं वो वैसे कर लो, मैं आपको याद भी करा दूंगा और तुमको देखो ओ भाई कॉपी पेस्ट, क्लियर है? चलो आगे देखें जरा, हिस्ट्री की बात करें। देखो हिस्ट्री डिवाइड है ancient history, medieval history, modern history, ठीक है। अब देखो यार ये जो चलते हैं ना, मतलब, अ, हिस्ट्री में सवाल पूछे कैसे जाते हैं। अब जो ट्रेंड चल रहा है, पहले ट्रेंड क्या चलता था, जैसे मेरा टाइम था दो हज़ार तेरह वाला, तो उसमें मेरा जो ऐसा था कि मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत सवाल आएंगे, मॉडर्न हिस्ट्री। अब ऐसा नहीं है, मान लो पंद्रह क्वेश्चन आने हिस्ट्री के, तो उसने कर दिए पांच प्लस पांच प्लस पांच, मतलब पांच क्वेश्चन एंशिएंट हिस्ट्री से, पांच क्वेश्चन मिडिवल हिस्ट्री से और पांच क्वेश्चन मॉडर्न हिस्ट्री से, ऐसा कर दिया उसने। अब सारी अगर हिस्ट्री करने बैठ जाओगे तो बहुत दिक्कत आ जाएगी। सबसे पहले करो एंशिएंट इंडिया, एंशिएंट इंडिया के ये वाले टॉपिक्स करने हैं बस, ऊपर के छोड़ दो, क्लियर है? मतलब ये one of the most frequent topic है ये। मैं ये नहीं कहता कि ये आते ही नहीं है कभी, जो मैं रेड से लिखे, बट ये वाले आने तय हैं, ये वाले आने तय हैं, क्लियर है? मतलब पांच में से तीन क्वेश्चन तो इसी में से होंगे, ये बात की गारंटी मेरी, ये बात की गारंटी। हो भी सकता है कि पांच के पांच सारे के सारे इसमें से आ जाए। उसके बाद मिडिवल इंडिया पे आते हो। देखो मिडिवल इंडिया बहुत सारा है, आपको करना क्या है ध्यान समझो, मैं जो टिक कर रहा हूँ, नॉर्थ इंडियन किंगडम मतलब राजपूत कैसे आए वो, ठीक है। बमानी किंगडम, ये मुसलमान किंगडम है, इसकी दुश्मनी थी विजयनगर एम्पायर से, इसके बारे में पता होना चाहिए तुम्हें, ठीक है। इसके बाद तुम्हें पता होना चाहिए अकबर का एम्पायर, क्योंकि अकबर का एम्पायर वो एम्पायर था जब हिंदू राज खत्म हो रहा था और उसके बाद पूरा मुगल एम्पायर हो गया था पूरे इंडिया में, ठीक है। इसके बाद यहां पर आ जाओ, यहाँ पर आता है साउथर्न वाला, चोलाज वाला आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आता है यहाँ पर later Mughal, decline of Mughal empire, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगेन बस ये इतना हो गया, हाँ बस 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 बस, ठीक है, इतनी बात पता होना चाहिए। अच्छा राजकोटा रह गया, ये राजकोटा रह गया, बस इतना आपको पता होना चाहिए। अगर आपको ये नहीं पता तो आप ये समझ लो गलती कर रहे हो, ठीक है। और लास्ट में भक्ति मूवमेंट। अब देखो मैंने ये टॉपिक टिक कैसे किए, मुझे ऐसे कैसे पता है, देखो ध्यान सुनना मेरी बात। ऐसा होता है गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है गवर्नमेंट कैसी है। अब देखो कांग्रेस थी, ठीक है, अब कांग्रेस को यूथ को इन्फ्लुएंस करना है, तो यूथ को इन्फ्लुएंस कैसे करें? मॉडर्न हिस्ट्री से, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री में कांग्रेस का बहुत बड़ा रोल है। कांग्रेस ने आजादी की तरफ बहुत कुछ किया है। तो अगर जनता, आम जनता ये पढ़ रही है कांग्रेस ये कर रही है, कांग्रेस वो कर रही है, तो कांग्रेस करंट में बेकार भी परफॉर्म कर रही हो तो जो उनके एहसान है वो एक यूथ पे, दिमाग पे असर करेंगे, तो बाद में वोट किसे करेंगे? कांग्रेस को। क्लियर है। अब गवर्नमेंट किसकी है? बीजेपी की। अब बीजेपी का जो अगर प्रोपेगेंडा रहता है वो हिंदुइज्म रहता है। तो जहाँ हिंदुइज्म था और जहाँ हिंदुइज्म सबसे पीक पे था, जहाँ देश सबसे अच्छा काम कर रहा था, वो जरूर पूछेंगे ये। और तुम देख लो, चेक कर लो, ये वाले एम्पायर्स सबसे ज्यादा आने लगे हैं। क्लियर है। अब इसी बिहाफ पे आता है मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है। पहले मॉडर्न हिस्ट्री में क्या होता था कि गांधी जी पे बहुत सवाल आ रहे हैं, भैया पता नहीं कहाँ कहाँ से उठा कर आए। गांधी जी ने पहली बार धोती कब पहनी, गांधी जी ने अपने बाल कब कटवाए, ठीक है ना, बाल कब मुड़वाए, गांधी जी ने अपनी पहली स्पीच कहाँ दी, ऐसे ऐसे सवाल आ रहे हैं जो मतलब ढूँढने से भी नहीं मिल रहे, ठीक है। फिर भैया बीजेपी गवर्नमेंट आ गई, गांधी जी पे क्वेश्चन आने हो गए बंद पेपर में। अब आते हैं ये वाले एक्ट्स, अंग्रेजों ने कौन कौन से एक्ट पास करे थे हिंदुस्तान को सताने के लिए। दूसरे, गांधी जी को छोड़ के जो भी लीडर्स थे, जो भी लीडर्स थे उन सब पे सवाल आएँगे। ट्वेंटी लीडर्स हैं देश की आजादी में वो जो सबसे ज्यादा प्रमुख है, ठीक है, इन पे सवाल आता है, भर भर के आता है, भर भर के, तो ये आपको छोड़ने नहीं है, ठीक है। इसके बाद आता है वाइसरॉय। जितने भी वाइसरॉय थे या गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, इन्होंने देश के लिए क्या किया, क्या करा इन्होंने, ये आता है एग्जाम में, ठीक है। नाउ ये मैंने ना पूरी की पूरी हिस्ट्री करा रखी है, ऑलरेडी करा दी है, इसको अभी देखना, देखना भी शुरू कर देना बेटा, टाइम लगेगा इसको, क्योंकि आपको समझ में आ गया सिलेबस थोड़ा सा हिस्ट्री का बड़ा है, पर मैंने हिस्ट्री ऐसे पढ़ाई है जैसे आपको स्टोरी लगेगी, मजा आ जाएगा आपको। लिंक अगेन डिस्क्रिप्शन में, यूट्यूब पे फ्री है वो, ठीक है। अब आते हैं पॉलिटी पे। पॉलिटी का सीन क्या है यार, देखो पॉलिटी अगर तुम्हें करने का मन है, वैसे तो मैं मना कर रहा हूं मत करो, ठीक है, पॉलिटी का वेटेज बहुत ज्यादा डाउन हो गया, बट अगर तुम्हारा मन है कि सर मुझे हिस्ट्री इतनी अच्छे समझ नहीं आती, पॉलिटी समझ में आती है, तो प्रियम्बल शेड्यूल करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद ये वाला टॉपिक एग्जाम में हर साल आता है, ये तो हर कोई बच्चा कर सकता है, ये एग्जाम में हर साल आता है। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, यूनियन स्टेट, और लास्ट में अगर टाइम बचे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं। क्लियर है? इस फॉर्मेट में एग्जाम की तैयारी है पॉलिटी की, अगर तुम्हारा करने का मूड है। अगर तुम ये कर रहे हो तो मैं वादा कर रहा हूँ आठ में से चार से लेके पाँच क्वेश्चन तुम कर दोगे बहुत ही आराम से। और इस पूरे को करने में लगेगा हार्डली वन वीक, एक हफ्ता, ठीक है, क्योंकि जब मैं ऑफलाइन में करा रहा था तो मुझे इतना ही टाइम लगा, ठीक है, याद रखो, ठीक, यह बात तो मैं समझ में। अब आता है करंट अफेयर। भाई देखो करंट अफेयर के सिंपल ये टॉपिक्स है और इसमें एआई, डिफेंस जरूर आएगा इस बार, डिफेंस तो हर साल ही आता था, एआई जरूर आएगा। इसमें जो अवार्ड्स की कैटेगरी है ना, ये मैंने यहाँ पर लिस्ट डाउन कर दी है। Golden Globe, Oscar, Filmfare, Ramsay Maxwell, Booker Prize, Dada Saheb Phalke award, ये Commonwealth game, Asian game, FIFA, ये हर साल आते हैं। तो अगर तुम कर लो भाई साहब तो तुम्हें ये बात मैं गारंटी दे रहा हूँ, ये मिलेगा मिलेगा। दूसरी बात ये वाला, हाँ ये वाला बहुत आएगा इस बार, तीन क्वेश्चन इस बार बहुत आएंगे, एआई, डिफेंस और स्कीम, ये बहुत आने वाले हैं। हो सकता है करंट अफेयर सिर्फ इन तीनों से ही भरी हुई हो, क्योंकि मोदी जी हर स्पीच में एआई की बात कर रहे हैं, मोदी जी डिफेंस में बहुत ज्यादा मतलब टाइम स्पेंड कर रहे हैं, खर्चा कर रहे हैं। और स्कीम भाई साहब मोदी जी ने जितनी भी स्कीम है ना खुद लॉन्च करी है, ऐसा नहीं किसी के हाथ लॉन्च करा दी हो, खुद लॉन्च करी है। उन्हें खुद की एक वेबसाइट बना ली जहां पर गवर्नमेंट की सारी स्कीम एक साथ हो, ठीक है। तो भैया ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा आएगा। अब मैंने इसकी एक पूरी वीडियो बना दी है, अगेन इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। करंट अफेयर अब इसे देखना शुरू करो, ये अराउंड साढ़े सात घंटे की है, सेवन आवर्स की। अगर तुमने देख लिया, मेरा वादा है, ओ my God you will fall in love कि यार कितना सिंपल कर दिया है और कितनी बार रिवीजन करा दिया है इस बंदे ने। सो प्लीज इसे करना जरूर। अगेन इसका लिंक कहाँ पड़ा है, यूट्यूब मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा है, ठीक है। नाउ अब आते हैं इंग्लिश पे। देख यार इंग्लिश का सीन क्या है। इंग्लिश के सीन में ना वोकैब, ईडियम, फ्रेजेस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कहोगे सर एग्जाम का पैटर्न बदल चुका है, नहीं। अगर आप NDA का सिलेबस देखोगे ना तो वहां पर आपको सिलेबस में क्या लिख लेगा, वी आर लुकिंग, मैं यहां पर प्लेन पेज पे लिख के दिखाता हूं, we are looking for candidate, देख लेना यही एग्जैक्ट लाइन लिखी है, who has, who has basic understanding of words and know the workman like use of it, know the workman like use of it. इतना सा सिलेबस लिखा है उसने, कहीं नहीं लिखा कि भैया मैं नाउन पूछूंगा, मैं प्रोनाउन पूछूंगा, मैं एडजेक्टिव पूछूंगा, मैं एडवर्ब पूछूंगा, मैं सिनोनिम पूछूंगा, मैं एंटोनिम पूछूंगा, मैं ईडियम फ्रेज पूछूंगा, ऐसा उसने कहीं लिखा। उसने कहा कि हमें एक ऐसा आदमी चाहिए जिसको अंग्रेजी की बेसिक समझ हो और शब्दों का इस्तेमाल करना आता हो। अब शब्दों के इस्तेमाल में वो वोकैब ईडियम भी पूछ सकता है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी पूछ सकता है, यूजेज ऑफ वर्ड भी पूछ सकता है, वो कुछ भी पूछ सकता है। पर इसका मतलब ये है तुम्हें शब्द आने चाहिए। अब सवाल ये है कि जो वर्ड्स पूछने वाला है वो हमें पता कहां से लगेंगे। देखो NDA का रूल है कि वो जो पहले पूछ चुका होता है वो रिपीट नहीं करता, ठीक है।
नंबर टू, तो इसका मतलब ये है कि जो NDA में आ चुका है वो नहीं करना। तो पहला हमें जो काम करना है वो ये करना है, जो NDA में ऑप्शंस है वो अभी तक सवाल बन के नहीं आए, तो ऑप्शन तो जरूर करने हैं। ऑप्शंस तो एग्जाम में आएंगे, दो से लेके तीन क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, ठीक है। नंबर वन, ये काम तो हो गया। दूसरा, NDA के ऊपर सबसे बड़े एग्जाम है कौन से? NDA के ऊपर CDS, AFCAT, ये सबसे बड़े एग्जाम है, ये करने ही करने हैं, क्लियर है। इसके ऊपर एक और बाप एग्जाम है एससीसीजीएल। एससीसीजीएल पहला एग्जाम था जिसने वोकैब को लेकर आया था। अगर आपने ये सोच लिया कि भैया मैं वोकैब नहीं कर रहा, तो भैया तुम गलती कर रहे हो। समझो, एंड जो CDS वाले बच्चे होते हैं ना, उनके पास ऑप्शन होते हैं कि हर सेक्शन से दस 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 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये CDS का पैटर्न है। पर NDA का पैटर्न क्या कहता है कि देखिए तीस क्वेश्चन होंगे वोकैब, इडियम फ्रेजेस या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, इसके, और जो बीस क्वेश्चन होंगे वो होंगे ग्रामर के। बात समझ में आ रही है? अब मुझे बताओ ग्रामर आ कितनी रही है? बीस क्वेश्चन। और मैंने तुम्हें पहले ही स्टार्टिंग में बताया था कि इस एग्जाम को निकालने का तीन मुख्य पिलर है, दिखाई दे रहा है, मैथ्स, साइंस, इंग्लिश। अगर तुम इंग्लिश को ही छोड़ दोगे निकलेगा ही नहीं। तुम दस जन्म लगा लो, कई ऐसे बच्चे होंगे जिसका इंग्लिश कमजोर है, उसकी वजह से निकल ही नहीं पा रहा होगा। तो भाई ये गलती नहीं करना, ठीक है। तो इंग्लिश से भैया कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। मैं अभी बोल रहा हूं, जो इंग्लिश के मैंने ग्रामर के रूल करा दिए वो यूट्यूब पे पड़े हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना। बट जो वोकैब है वो मैंने अपनी ऐप पे कराई, क्योंकि वोकैब भैया बहुत ज्यादा बैठ रही थी, मैं सारी चीजें यूट्यूब पे नहीं ला पा रहा हूँ क्योंकि अकेला आदमी हूँ भाई, मैं सारी चीजें वीडियो नहीं बना पाऊंगा, ठीक है। तो वो ऐप पे मिल जाएगी, थ्री हंड्रेड रुपीज की है, ज्यादा कुछ खास रुपए है नहीं। मैंने आपको सिर्फ दो जगह अपना टाइम या मतलब पैसा इन्वेस्ट करने को कहा है, वो है मैथ्स और इंग्लिश, और ये दो मुख्य पिलर है जो आपको टाइम देना ही पड़ेगा मेरे को, तभी मैं आपका ये बेड़ा पार करा सकता हूँ। क्लियर है? नाउ मैं आपको एक you know audio सुनाना चाहता हूँ, सुनिए और मुझे बताइए कैसा है वो, ठीक है।
सर आपको सल्यूट है, आपका दिया हुआ सब आया, idioms, phrase, idiom phrases, synopsis, सब सब आपने जो करवाए वही आए। एक दो थे वर्ड्स जो थोड़ा बाहर से आया, बट मुझे उनको देख के थोड़ा फीलिंग्स आ रही थी कि वो किए हुए वर्ड्स में से ही है, मगर थोड़े वर्ड्स चेंज है। तो मगर सब और पेपर भी बहुत अच्छा गया है। और नेक्स्ट पेपर के लिए थोड़ा टिप दो, क्या करना है, कैसे करना है।
अब ये पिछले एग्जाम की ऑडियो थी और मैंने आपको सिर्फ इसलिए ये सुनाई है कि यार जो मैं कह रहा हूँ वो हंड्रेड परसेंट आएगा। यार देखो, कभी तुम्हारी तरह मैं भी NDA का एस्पिरेंट था, मैंने एग्जाम निकाला है और उसके बाद मुझे ये कॉन्फिडेंस आया है कि ये एग्जाम कैसे कैसे निकल सकता है। बच्चों को गाइडेंस की दिक्कत होती है, तो मैंने तुम्हें एग्जैक्टली पूरा पर प्लान बनाकर दे दिया है कि भैया इसी प्लान पे चलना है, ठीक है। मेरी बस तुमसे एक रिक्वेस्ट है, अगर तुम्हारा मन हो रहा हो, ठीक है, कि ऑफलाइन करना की जरूरत है तो आना। सिर्फ तीस से चालीस बच्चे होते हैं हमारे यहाँ, सिर्फ तीस से चालीस। हमारा नियम यह है कि Personal अटेंशन दो बच्चे को, उसके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। दूसरा, उससे कहो सब कुछ मत पढ़, जो तुम उसे एग्जाम में टू द पॉइंट आ रहा है ना, खाली उसे बस वो पढ़ाओ। अगर तुमने उसे टू द पॉइंट पढ़ाया तो भैया उसका काफी काम बच जाएगा, वरना वो एनसीईआरटी और दस किताबें लेगा। तीसरा हमारा एक काम होता है, उसको टेस्ट बहुत दो, जल्दी जल्दी रिवीजन कराओ, जल्दी जल्दी टेस्ट कराओ। अगर तुम ये तीन चीजें एक बच्चे के साथ कर पा रहे हो तो भैया ऑफलाइन में उससे उसको मतलब उसको सब कुछ मिल गया। और मात्र तीस से चालीस बच्चे बहुत कम होते हैं। तो अगर आपका मन हो, ये मेरा नंबर है, ठीक है, आप मुझे कॉल कर सकते हो, ठीक है। अब इसके लिए मेरा नंबर ये रहा, टाइमिंग ये रही six P M to nine P M शाम को है, और सैटरडे संडे ऑफ रहता है मेरे बच्चे, तो याद रखना कि मैं संडे सैटरडे संडे नहीं उठाऊंगा। सिंपल है, जो मैंने स्ट्रेटेजी बताई है वो करो, उसके बाद पीवाईक्यू लगाओ, कोई दिक्कत आ रही है मेरे से बात करो, मैं आपके लिए हूं, ठीक है। चलो मैं लेता हूं आपसे विदा। और एक बात और मैं आपको विदा लेने से पहले कहूंगा कि अगर मान लो तुम्हें जीएटी प्लस मैथ्स दोनों करने का मन हो, ठीक है, तो एक त्रिशूल बैच है, वो अगेन ऐप पर है। कौन सी ऐप पर है? Self Selection Board, ठीक है। उस ऐप पे आपको त्रिशूल बैच मिल जाएगा, वो मात्र हजार रुपए का है, और वो ना केवल NDA 124 देखेगा, वो NDA 2 2024 भी देखेगा। दोनों बैचेस के लिए अप्लाई एप्लीकेबल है, ठीक है। और मैं लेता हूं आपसे विदा। और भैया अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो, गूगल पे जाओ, वहां पर रेटिंग दो, तुमको कैसा लगा। कभी मिलने का मन हो मेरठ में आओ, मेरा एड्रेस तुम्हें पता होना चाहिए, मेरठ में चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी के जस्ट अपोजिट में तो मेरी क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है, मेरा ऑफिस मिल जाएगा। और मिठाई का इंतजार कर रहा हूँ, एग्जाम निकले तो भाई मिठाई खिलाओ। जय हिंद, टेक केयर, बाय।
मैं उनको रोज सोचता हूँ, मैं उनको रोज सोचता हूँ, वो है, वो है अंतिम पगों के निशान।